बेट तो अपने बाप से बहुत प्यारी करता है लेकिन बेट के जो बीबी होती है वो केती है कि तुम अपने बुड़े बाप को अनाद आसर में छूड़ दो तो वो बेट अपनी बाप की बात नहीं मानता है अपनी पतनी की बात मानता है वो लेकिन चला जाता है अनाद आसर में छोड़ देता है तब पतनी कोल करती है कि तुम अपने बुड़े बाप को एक बार जाके बोल दो कि तू ते बार में भी नहीं आएगा मेरे गर में पर में भी नहीं आएगा फिर वो बेटा जब अनाद आसरम जाता है देखता है कि उसका बाप मेनेजर की साथ हस की बाती करता है उसका बेटा देखती ही हिल जाता है फिर मेनेजर से केता है कि मेरा बाप तुमारे साथ कैसे हस की बाती करता है कब से जानता है तुम मेनेजर गेत है कि ये तुमारा बाप न यहीं से तो तुम्हें लेके गया तब से ही तुम्हें जानता है तुम भी तो अनाथ था और आज अपने बाप को अनाथ कर दिया बेटा रोने लगा ये बात सुनते ही और केन लगा कि मैं अपनी पत्नी के बेकावे में आ गया था मेनेजर साहब मैं अपने बाप के साथ रहूंगा